हेलो फ्रेंड्स, आशा आशा करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे। एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Pharma Warrior Hub में। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। एंजॉय कीजिए, अच्छे से रहिए, पटाखों से बच के रहिए। तो फ्रेंड्स, आइए एक बार फिर से बात करता हूँ, आपके लिए लेकर के आया हूँ एक न्यू इंपॉर्टेंट टॉपिक जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो फ्रेंड्स, ये टॉपिक इसलिए इंपॉर्टेंट होने वाला है तो फ्रेंड्स, जो हमारे डी फार्मा स्टूडेंट है, बी फार्मा स्टूडेंट है, एम फार्मा स्टूडेंट है और जो हमारे नर्सिंग स्टूडेंट है और जो सभी फील्ड मतलब सभी मेडिकल फील्ड के स्टूडेंट है उनके लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है। और जो ये हमारा लेक्चर है फ्रेंड्स, ये वीडियो होने वाली है, ये हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो फ्रेंड्स, ये इंपॉर्टेंट इसलिए है कि मतलब इसके बेस जो फॉर्मूले है वो क्या, उसके बेस पे एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है कि मतलब फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन, एकदम डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि कैसे हम चाइल्ड की डोज को कैलकुलेट की जाए। तो फ्रेंड, यही फॉर्मूला है, आज उनके बारे में हम बात करेंगे कि एक बच्चे की डोज को कैसे कैलकुलेट की जाए, एक इन्फेंट की डोज को कैसे कैलकुलेट की जाए। यानी अगर हमें पता है कि हमारे पास अगर कोई एक बड़ा है यानी एडल्ट पर्सन है, उसकी डोज अगर हमें पता है कि hundred, hundred, five hundred M G है, तो हमारे एक चाइल्ड यानी इन्फेंट की डोज कितनी होगी उसके बारे में हम कैलकुलेशन कैसे करेंगे, क्या फॉर्मूला होगा उसका, कैसे उसको कैलकुलेट करेंगे, तो वही आज सब हम जानेंगे। तो फ्रेंड्स, इसीलिए इस लेक्चर को ध्यान से सुने और लास्ट तक जरूर देखें बिना स्किप किए। तो फ्रेंड्स, आइए स्टार्ट करते हैं, चलते हैं अपने व्हाइट बोर्ड की ओर। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, यदि आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो फ्रेंड्स, प्लीज़ शेयर कीजिए ताकि हमारे आसपास जितने भी मेडिकल स्टूडेंट हैं सभी इस चीज़ को जान सके कि कैसे कैलकुलेट करते हैं हम चाइल्ड डोज को। तो फ्रेंड्स, कुछ फॉर्मूला होते हैं, उन्हीं के बेस पे हम डोज को कैलकुलेट करते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं, चलते हैं अपने व्हाइट बोर्ड की ओर। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमारे पास एक फ्रील्ड फॉर्मूला है। क्या है? फ्रील्ड फॉर्मूला है हमारे पास सबसे पहले फ्राइड्स फॉर्मूला, जिसके अनुसार हम कैलकुलेट करते हैं डोज को, यानी इन्फेंट की डोज को कैलकुलेट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात ये आती है कि इन्फेंट क्या होते क्या है, किनको कहते हैं इन्फेंट। तो फ्रेंड्स, जो हमारे इन्फेंट होते हैं उनको क्या कहते हैं, वो हमारे वन से लेकर के यानी one month to one year तक, जो वन मंथ से लेकर वन ईयर के बीच में जो बच्चे होते हैं उनको क्या कहते हैं, उनको हम इन्फेंट कहते हैं। तो उनकी डोज को कैसे कैलकुलेट किया जाए उसके बेस हम कुछ फॉर्मूले यहाँ पे बात करेंगे उन फॉर्मूले की। तो सबसे पहले हमारे पास एक फ्राइड फॉर्मूला है, उसके अनुसार हम कैसे कैलकुलेट करते हैं एक इन्फेंट की डोज को, तो देखते हैं, आइए चलते हैं। तो फ्रेंड्स, फ्राइड फॉर्मूला क्या हुआ, इन्फेंट डोज। हमें क्या निकालनी है, हमें इन्फेंट की डोज को निकालना है। तो infant dose is equal to age in month, यानी उसकी जो एज है इन्फेंट की वो किस में, मंथ में रखी जाएगी यहाँ पर, अपॉन 150 इंटू एडल्ट डोज, जो हमारे एडल्ट डोज यानी बड़े की आदमी की डोज है उसको यहाँ पे मल्टीप्लाई किया जाएगा। तो आइए स्टार्ट, ये है हमारा एक हमारा फ्राइड फॉर्मूला के अनुसार ये कैलकुलेशन है हमारे, कैसे हम इन्फेंट की डोज को निकालें। तो फ्रेंड्स, इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, एग्जाम्पल के थ्रू उसको समझते हैं कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो फॉर एग्जाम्पल जैसे बात करते हैं हम एज इन मंथ, यानी एज इन मंथ में रखनी है। यानी मान लिया हमने थ्री मंथ का चाइल्ड है हमारे पास और क्या है मतलब थ्री मंथ का इन्फेंट है, तो इसकी बात करें 150 फिफ्टी इंटू मान लेते हैं एडल्ट डोज हमारे पास कितनी है, एडल्ट डोज हमारे पास मान लेते हैं हम उसको 50 एम जी मान लेते हैं, तो एडल्ट डोज हमारी कितनी होगी फिफ्टी एम जी। तो कैलकुलेट करते हैं, ये जीरो से ये जीरो कैंसिल हो गई हमारे यहाँ पे, तो क्या होगा फाइव वन जा फाइव और फाइव थ्री जा थ्री वन जा थ्री और थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो फिफ्टीन होगा। तो क्या फोन क्या होगा, अब फाइव अपॉन फाइव हो गया, ये फाइव यहाँ पे चला जाएगा, तो फाइव अपॉन फाइव यानी ये कट जाएगा, तो कितना आ गया वन आ गया। तो यानी वन एम जी डोज होगी हमारे इन्फेंट की, कितनी होगी वन एम जी डोज होगी हमारे किसकी, इन्फेंट की। इन्फेंट की कितनी, उसको वन एम जी देनी पड़ेगी हमको, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये हो गया हमारा फ्राइड्स फॉर्मूला के अनुसार कि कितनी डोज देनी है एक इन्फेंट को। अब सेकंड बात करते हैं, हमारे पास है क्लर्क फॉर्मूला है। तो क्लर्क फॉर्मूले के लिए कैसे होता है फ्रेंड्स, तो क्लर्क फॉर्मूले के लिए ये भी क्या होता है, ये भी हमारा इन्फेंट के लिए ही होता है। तो फ्रेंड्स इसमें क्या करें, infant dose is equal to weight in pound. यहाँ पे क्या होगा, जो हमारा वेट होगा वो किस में होगा, पाउंड में होगा, upon 150 fifty into adult dose, यानी एडी मीन्स एडल्ट डोज। तो फ्रेंड्स सबसे पहले यहाँ पे एक बात, एक कंफ्यूजन और आता है कि अगर हमारे पास कोई चाइल्ड मानी इन्फेंट है, उसकी जो हमारा वेट है भाई ढाई किलो है, तीन किलो है, इतना पता है हमको, तो अब उसको कैसे कैलकुलेट करें, उस पाउंड में कैसे कैलकुलेट करें ये जानते हैं। तो फ्रेंड्स उसको वेट को पाउंड में कैलकुलेट करने के लिए आपको करना क्या है, आपको उसको मल्टी, उसका जो वेट है यानी थ्री के जी वेट है, तो उसको आप क्या करना है, उसको मल्टीप्लाई करा देना है आपने two point two zero four six से, किसने two point two point two four zero six से उसको मल्टीप्लाई करा देना है, तो आपका यहाँ पे पाउंड में वेट निकल जाए। जैसे देखते हैं कि one is one K G is equal to two point two zero four six weight होता है हमारा एक पाउंड में। तो फ्रेंड्स अगर हम मान लीजिए उसकी उसका वेट कितना है तीन के जी है, तो उसको मल्टीप्लाई करा दो आप two point two zero four six से मल्टीप्लाई करा दो, तो यहाँ पे उसका वेट निकल जाएगा, आपके पास पाउंड में वेट निकल जाएगा। उसको आप यहाँ पे रखेंगे फॉर्मूले में और कैलकुलेट कर देंगे तो आपकी कैलकुलेशन निकल जाएगी, आपका आंसर निकल जाएगा। तो ये था हमारा सेकंड फॉर्मूला यानी क्लर्क फॉर्मूला। तो फ्रेंड्स थर्ड फॉर्मूला है हमारे पास यहाँ पर एक यंग्स फॉर्मूला है हमारे पास। यंग्स फॉर्मूले के अनुसार कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो फ्रेंड्स जो हमारे पास यंग्स फॉर्मूला होता है, ये यंग्स फॉर्मूला हमारा क्या है, ये किसकी डोज को कैलकुलेट करता है, ये हमारे एक बच्चे की डोज को कैलकुलेट करता है। यानी जो हमारा चाइल्ड होगा कितना होगा, टू टू ट्वेल्व ईयर का, कितने बजे, टू ईयर से ट्वेल्व ईयर के बीच में जो हमारा बच्चा होगा उसको, उसकी डोज को हम कैलकुलेट करेंगे by the help of Young's formula. तो यंग्स फॉर्मूला क्या कहता है फ्रेंड्स, तो child dose is equal to age in year upon age in year plus twelve. क्या करना है, एज इन ईयर रखनी है upon age in year plus twelve रखना है इंटू एडल्ट डोज रखनी है। तो ये फॉर्मूला हमारा यंग्स फॉर्मूला होगा कैलकुलेट करने के डोज ऑफ चाइल्ड। तो फॉर एग्जांपल इसका एग्जांपल देख लेते हैं। जैसे हमारे पास मान लिया हमने एक फोर ईयर ओल्ड स्टूडेंट है, एक फोर ईयर ओल्ड क्या है हमारे पास एक बच्चा है, उसकी कितना चार साल का हो गया, तो चार साल उसकी age, age in year upon age in year plus twelve into मान लेते हैं एडल्ट डोज फिफ्टी एम जी। तो इसको कैलकुलेट कीजिए, ये हो गया हमारा फोर अपॉन ये सिक्सटीन हो गया, तो फोर वन जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, अभी आ गया फिफ्टी अपॉन फोर हो गया। अब इसको डिवाइड करते हैं यहाँ पे फोर वन जा फोर, यानी एक उधर चला गया टेन हो गया, यानी फोर टू जा एट पॉइंट फाइव हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा twelve point five M G. कितनी एम जी हो जाएगी, तो twelve point five M G हमारी डोज हो जाएगी इस ब-, उस बच्चे की जो कितने साल का है, जो चार साल का है। तो फ्रेंड ये हो गया हमारा यंग्स फार्मूला। तो थर्ड हम लास्ट बात करते हैं, हमारे पास एक लास्ट फार्मूला है Cowling fomula. वो क्या कहता है फ्रेंड्स, उसके बारे में देख लेते हैं। तो Cowling fomula भी हमारा किसकी, एक चाइल्ड की डोज को कैलकुलेट करने के लिए यूज़ होता है। तो फ्रेंड्स उसका फार्मूला है हमारा child dose is equal to age at next birthday, यानी आने वाला जो उसका बर्थडे है वो उस पर कितने साल का होने वाला है उसकी एज को रखा जाएगा, यानी वो चार साल का होने वाला है तो चार ऊपर रखा जाएगा, upon twenty four into adult dose. तो यहाँ से आप कैलकुलेट कर सकते हैं एक बच्चे की डोज को, एक चाइल्ड उसकी एज यदि वो दो साल से बारह साल के बीच में है तो उसकी डोज को यहाँ से कैलकुलेट किया जा सकता है इस फॉर्मूले के अनुसार। तो फ्रेंड्स ये हमारे चार फॉर्मूले थे। अब आगे दो फॉर्मूले और हैं, उनके बारे में बात करते हैं। आप इसको नोट कर लीजिए, मैं इसको रफ कर रहा हूँ और नेक्स्ट दो फॉर्मूले के बारे में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स आइए बात करते हैं नेक्स्ट फॉर्मूले के बारे में। तो फ्रेंड नेक्स्ट फॉर्मूला है हमारे पास Body surface area और एक हमारे पास है Bastido formula, Bastido Method है। तो फ्रेंड्स ये है हमारे दो फॉर्मूले और उनसे फर्दर आगे बात करते हैं। तो फ्रेंड्स प्लीज़ शेयर कीजिए, आगे शेयर करते रहिए प्लीज़, मुझे भी इंटरेस्ट आ सके, पढ़ाने में इंटरेस्ट मिले मुझे भी और अच्छे से अच्छा आपके लिए लेके आ सकूँ। Please subscribe, please subscribe, please share. तो फ्रेंड्स आइए स्टार्ट करते हैं। फाइव फिफ्थ फॉर्मूला अपना फिफ्थ नंबर की बात करते हैं। हमारा है Body surface area, यानी बॉडी के सरफेस एरिया के बेस पे उसकी डोज को कैलकुलेट करना है। तो फ्रेंड्स Body surface area यानी बी एस ए यानी Body surface area किसमें होगा हमारा, मीटर स्क्वायर में होगा, ठीक है, is equal to height in centimetre. उसने कहा उसकी जो जितनी हाइट है बच्चे की कितनी सेंटीमीटर है, इनटू वेट इन केजी, उसका वेट रखा जाएगा केजी में, और अपॉन थर्टी सिक्स हंड्रेड, नीचे क्या आएगा थर्टी सिक्स हंड्रेड हमारा डिवाइड में आ जाएगा। तो उसको हम कैलकुलेट कर, जैसे फॉर एग्जांपल देख लेते हैं, यहाँ पे एक एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे हाइट इन सेंटीमीटर, यानी मान लेते हैं उसकी बच्चे की जो हाइट है वो सेंटीमीटर में कितनी है, यानी हमने मान ली उसकी हाइट है तीस सेंटीमीटर है, तीस सेंटीमीटर है, प्लस वेट इन केजी, यानी मान लिया उसका हमने तीन केजी वेट है, तो अपॉन इसको डिवाइड करना है आपको थर्टी सिक्स हंड्रेड से डिवाइड करना है। तो ऊपर हो गया आपका thirty three upon thirty six, तो फ्रेंड्स जो इसको यहाँ पे आपको डिवाइड करके आएगा वो आपको इसका आंसर मिल जाएगा कि इतनी एम जी उसको डोज देनी है, हम एक चाइल्ड को, एक बच्चे को उतनी डोज देनी है बाय द हेल्प ऑफ किसकी, Body surface area की हेल्प से। तो नेक्स्ट बात करते हैं Bastido Method के बारे में बात करते हैं। तो फ्रेंड्स जो हमारा Bastido Method होता है ये भी एक कैलकुलेशन फॉर्मूला होता है, मेथड होता है जिसके अनुसार हम कैलकुलेट कर सकते हैं एक बच्चे की डोज को। तो फ्रेंड्स उसका फॉर्मूला क्या कहता है, child dose is equal to age at next birthday, कि मतलब आने वाले अपने बर्थडे पे कितने साल का वो होने वाला है, प्लस थ्री करना है अपॉन कितना करना है, अपॉन थर्टी करना है। तो फ्रेंड्स ये हो गया हमारा, और इंटू एडल्ट डोज, एडी मतलब एडल्ट डोज करनी इंटू, तो उसकी यहाँ से आप निकाल सकते हैं कि by the help of Bastido formula कि इसको कितनी डोज देनी है, कितनी डोज प्रेफर करनी है। तो एग्जाम्पल देख लेते हैं एक इसको भी लेकर के। फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लेते हैं वो नेक्स्ट बर्थडे पे हमारे पाँच साल का होने वाला है, तो plus three upon thirty into adult dose मान लेते हैं हम हंड्रेड एम जी मान लेते हैं यहाँ पे एडल्ट डोज। तो क्या होगा, कितना होगा, बात करते हैं eight upon thirty into hundred, तो कितना होगा, इस जीरो से ये जीरो कैंसिल कर देते हैं तो कितना होगा, एट्टी अपॉन थ्री हो गया। तो डिवाइड करते हैं यहाँ से इसको, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, तो इधर कितना बचा, उधर चला गया दो चला गया, तो कितना हो गया, इधर ट्वेंटी हो गया, तो टू इधर ट्वेंटी हो गया, तो उधर ट्वेंटी को डिवाइड करेंगे यहाँ से हम थ्री से, यानी थ्री थ्री जा सिक्सटी, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, और थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री सिक्स जा एट्टीन। तो एटीन से डिवाइड करोगे उसको थ्री सिक्स जा एटीन, तो थ्री सिक्स जा एटीन। अब उधर कितना बच गया, उधर बच गए दो पॉइंट, कितना चलता है ये ऐसे ऐसे ही चलता रहेगा आपका। तो इतनी डोज, इतनी एम जी होगी हमारी, उतनी एम जी दी जाएगी उस बच्चे को, डोज दी जाएगी उस बच्चे को, इतनी डोज दी जाएगी by the help of Bastido formula से। ये आपने हमने कैलकुलेशन की। तो फ्रेंड्स ये थी बात, हमने बात की आज पांच फार्मूला के बारे में। सबसे पहले हमने बात करी, हमने Fried's formula के बारे में बात की, सेकंड बात करी हमने क्लर्क फार्मूला के बारे में बात की, थर्ड बात की हमने यंग्स फार्मूला के बारे में बात की, फोर्थ हमने बात की अपने यहाँ पे काउलिंग फार्मूले के बारे में बात की, और फिफ्थ हमने बात की यहाँ पर Body surface area के बेस पे, और सिक्स्थ हमने बात की यहाँ पे Bastido Method. तो फ्रेंड ये हमारे छह मेथड होते हैं जिनके अनुसार हम किसी बच्चे की डोज को कैलकुलेट कर सकते हैं, किसी इन्फेंट की डोज को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ ये लेक्चर आपको बहुत ही पसंद आया होगा। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसीलिए आपसे बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि इसको ध्यान से सुने, लास्ट तक जरूर देखें बिना स्किप किए, और शेयर जरूर कीजिए, प्लीज़ प्लीज़ शेयर कीजिए, मुझे भी आपसे इंस्पिरेशन मिलेगा ताकि और कुछ अच्छा कर सकूं आपके लिए। तो फ्रेंड्स प्लीज़ शेयर, एक शेयर तो बनता है। तो फ्रेंड्स ऐसा करता हूं, इसीलिए ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा, तो एक लाइक एक शेयर बनता है। तो फ्रेंड्स आप ले लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक कि आप मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, मुस्कुराते रहिए, और अपनी दिवाली का, अपनी दिवाली का सबसे बढ़िया से एंजॉय कीजिए अच्छे से। और एक बार फिर से आपको दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। Thank you friends and keep supporting.